Hey guys, welcome back to my channel Bansal Biology. आज का जो वीडियो है इसमें हम Sea Urchin का पार्ट टू देखने वाले हैं, External Fertilization का। पार्ट वन मैंने ऑलरेडी अपलोड कर दिया, जिसका LINK आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। तो अगर आज के सेशन में हम बात करें तो हम यहाँ पे बात करने वाले हैं Sea Urchin में External Fertilization के पार्ट टू का, जिसमें हम देखते हैं कि किस तरीके से एक्रोसोमल रिएक्शन होता है और उसी के साथ साथ किस तरीके से जो sperm और एग है वो इंटरैक्ट करते हैं। पहले में हमने ये देखा था कि किस तरीके से जो sperm है वो अट्रैक्ट होगा टुवर्ड्स the egg, और आज का जो सेशन है उसमें हम देखने वाले हैं कि किस तरीके से यहाँ पे एक्रोसोमल रिएक्शन होती है। तो अगर हम यहाँ पर देखें किस तरीके की कंडीशन है, समझिए मैंने कहा इस तरीके से हमारे पास एग प्रेजेंट है, ये एग की आउटर मेम्ब्रेन है जिसको विटेलाइन मेम्ब्रेन कहते हैं। उसी के साथ साथ एग की एक और मेम्ब्रेन प्रेजेंट होगी जिसको बोलेंगे एग मेम्ब्रेन। यहाँ पर इस तरीके से एग प्रेजेंट है, यहाँ पर प्रेजेंट है एग मेम्ब्रेन या फिर हम बोल सकते हैं प्लाज्मा मेम्ब्रेन एग की। ये वाली जो मेम्ब्रेन है ये है विटेलाइन मेम्ब्रेन, और विटेलाइन मेम्ब्रेन के बाहर भी एक और कोट प्रेजेंट होता है जिसका नाम होता है जेली कोट। इस तरीके से यहाँ पे through out the egg present होगा, इसका नाम होता है जेली कोट। अब ये जो जेली कोट है ना, इसके पास एक सिग्नल मॉलिक्यूल प्रेजेंट होगा या फिर हम बोल सकते हैं एक लाइगेंड प्रेजेंट होगा टू बी स्पेसिफिक, जो कि sperm से इंटरैक्ट करेगा और sperm को क्या करेगा, sperm को यहाँ पे एक्टिवेट करेगा फॉर एक्रोसोमल रिएक्शन। तो यहाँ पर ये जो होता है ना, ये मॉलिक्यूल हर एक स्पीशीज के लिए स्पेसिफिक होता है, स्पीशीज स्पेसिफिक होता है, क्योंकि हम नहीं चाहते किसी एक स्पीशीज का जो sperm है वो दूसरी स्पीशीज के एग के साथ फर्टिलाइज हो जाए, कोई भी Sea Urchin नहीं चाहेगा। तो यहाँ पर ये स्पेसिफिक होते हैं और ये मॉलिक्यूल्स होते कौन से, ये मॉलिक्यूल होते हैं सल्फेटेड पॉलीसेक्राइड्स। ऐसे पॉलीसेक्राइड्स जो कि कैसे है, सल्फेटेड है पॉलीसेक्राइड्स। इनमें अगर मैं स्पेसिफिक एक का एग्जांपल दूं तो जैसे कि फ्यूकोस पॉलीसेक्राइड है। अब ये जो फ्यूकोस पॉलीसेक्राइड है ये किसके साथ इंटरैक्ट करने वाला है, sperm के साथ इंटरैक्ट करने वाला है, sperm के एक रिसेप्टर के साथ। तो इस तरीके से समझे, मैंने कहा इस तरीके से यहाँ पर ये sperm आ चुका है, यहाँ पर इस तरीके से मैंने कहा कि ये sperm आ चुका है। अब इसके पास क्या प्रेजेंट होगा, इसके पास इस तरीके से एक रिसेप्टर प्रेजेंट होगा जिसको हम बोल सकते हैं sperm रिसेप्टर, जो कि किसके साथ इंटरैक्ट कर रहा है, इस मॉलिक्यूल के साथ इंटरैक्ट कर रहा है। इसके बाद अगर हम यहाँ पर देखें तो अब इस रिसेप्टर के एक्टिव होने की वजह से काफी सारी चीजें होगी। सबसे पहले ये रिसेप्टर ये मैसेज किसको देगा, यहाँ पर ये एक मैसेज देने वाला है पीएलसी नामक मॉलिक्यूल को। पीएलसी का मतलब होता है फॉस्फोलाइपेज सी को। फॉस्फोलाइपेज सी नाम से पता चल रहा है एक एंजाइम है। ये क्या करेगा, ये यहाँ पे प्रेजेंट PIP2 molecule को दो चीजों में तोड़ेगा। एक तो ये बनाएगा IP3 और उसी के साथ ये बनाएगा डीएजी। जो डीएजी है वो तो प्लाज्मा मेम्ब्रेन पे ही रहेगा, लेकिन जो IP3 है वो कहाँ चला जाएगा, वो साइटोप्लाज्म में चला जाएगा।
एक बार अगर यहाँ पे IP3 cytoplasm में चला गया तो यहाँ पर sperm के पास एक और चीज प्रेजेंट होती है जिसको बोलते हैं Acrosome, जिसका हमें यहाँ पे एक्रोसोमल रिएक्शन करवाना है, जिसने बहुत सारे एंजाइम स्टोर करके रखे हैं। तो यहाँ पर इसके पास चैनल प्रेजेंट होता है जिसको बोलते हैं IP3 gated calcium channel. कहने का मतलब ये है कि ये सिर्फ तभी ओपन होगा जब यहाँ पे कौन आके बाइंड हो जाए, IP3 आके बाइंड हो जाए। तो यहाँ पर ये जो IP3 है यहाँ पे आके बाइंड हो जाएगा, जिसकी वजह से जो यहाँ पे स्टोर्ड कैल्शियम है, जो यहाँ पे Acrosome में कैल्शियम प्रेजेंट होंगे वो कहाँ पे रिलीज हो जाएंगे, वो sperm के साइटोप्लाज्म में रिलीज हो जाएंगे, जिसकी वजह से यहाँ पर कैल्शियम का अमाउंट इंक्रीज हो जाएगा। उसी के साथ साथ ये रिसेप्टर जो sperm के मेम्ब्रेन है उस पे जो प्रेजेंट है कैल्शियम चैनल उसको भी मैसेज देगा, जिसकी वजह से यहाँ पर कैल्शियम बाहर से भी अंदर आ जाएंगे। तो सेकंड इसने ये मैसेज दिया। उसी के साथ साथ ये रिसेप्टर यहाँ पर एक और मैसेज देगा, थर्ड मैसेज देता। टोटल तीन टोटल तीन मैसेजेस जाते हैं इस रिसेप्टर के एक्टिवेट होने की वजह से। तीसरा जो मैसेज जाएगा वो जाएगा सोडियम पोटेशियम एंटीपोर्टर को। एंटीपोर्टर मतलब यहाँ पर उल्टे डायरेक्शन में जाएगा, सोडियम एक डायरेक्शन में जा रहा है तो प्रोटॉन दूसरे डायरेक्शन में जाएगा। तो इसकी वजह से क्या होगा, इसकी वजह से यहाँ पे सोडियम अंदर आता है और प्रोटॉन यहाँ से बाहर जाता है। तो इस तरीके से यहाँ पर ये जो विटेलाइन मेम्ब्रेन के बाहर एक जेली है उस पर जो सल्फेटेड पॉलीसेक्राइड है उसने sperm में ये तीन चीजें करवाई हैं। सबसे पहली चीज इसने क्या करवाई, पीएलसी को एक्टिवेट किया, जिसकी वजह से IP3 बना, IP3 ने Acrosome से कैल्शियम को रिलीज करवाया। उसी के साथ साथ उसने डायरेक्टली कैल्शियम चैनल को एक्टिवेट किए थे, जिसकी वजह से कैल्शियम अंदर आ रहे थे। और तीसरी चीज उसने यहाँ पे सोडियम और प्रोटॉन के एंटीपोर्टर को एक्टिवेट किया। अब यहाँ पर ये जो कैल्शियम का इतना ज्यादा लेवल हो चुका है ना, तो ये क्या करेगा, ये Acrosome के जो मेम्ब्रेन है और उसी के साथ साथ जो sperm के मेम्ब्रेन है उसको फ्यूज करवा देगा, जिसकी वजह से यहाँ पर क्या हो जाएगा, जिसकी वजह से यहाँ पे एक्रोसोमल रिएक्शन हो जाएगा और जितना भी कंटेंट है Acrosome का वो बाहर निकल जाएगा। तो यहाँ पर अगर हम नेक्स्ट स्टेप देखें तो नेक्स्ट स्टेप में क्या हो जाएगा, जैसे समझे इस तरीके से यहाँ पे sperm था तो इधर क्या हो गया, यहाँ पर फ्यूजन हो गया। यहाँ पर किस किस का फ्यूजन हो गया, इधर प्रेजेंट थी Acrosome की वेसिकल, तो Acrosome के वेसिकल ने sperm की जो मेम्ब्रेन है उसके साथ फ्यूज कर लिया, जिसकी वजह से यहाँ पर ये जो एक्रोसोमल कंटेंट है ये बाहर निकल आएगा। इधर न्यूक्लियस प्रेजेंट था, न्यूक्लियस ऐसा का ऐसा प्रेजेंट रहेगा। सिर्फ यहाँ पर क्या हो गया, यहाँ पर Acrosome का कंटेंट जो है वो रिलीज हो जाएगा। अब यहाँ पे जो Acrosome का कंटेंट रिलीज होने की वजह से होगा क्या, इसके पास बहुत सारे एंजाइम्स प्रेजेंट होते हैं जो कि क्या करेंगे, डाइजेस्ट करेंगे एग जेली को। तो इनका काम क्या होगा, इनका काम होगा सिंपली के डाइजेस्ट कर दे एग जेली को। अब इनमें अगर हम कुछ एंजाइम्स का नाम देखें तो जैसे कि होगा प्रोटीएज, जो कि प्रोटीन को डाइजेस्ट करते हैं, हाइयालुरोनिडेज, तो यहाँ पर क्या प्रेजेंट होंगे, प्रोटीएज। उसी के साथ साथ यहाँ पे प्रेजेंट होंगे हाइयालुरोनिडेज।
इन सब का सिर्फ इतना सा काम है कि ये क्या कर दें, यहाँ पर जो यहाँ पर जो एग जेली प्रेजेंट है उसको कर दें ये डाइजेस्ट। उसके बाद यहाँ पर इस तरीके से ये जो पीछे का स्ट्रक्चर है वो sperm का ऐसा का ऐसा रहेगा। तो इस तरीके से यहाँ पे क्या हो गया, एक्रोसोमल रिएक्शन हो गया। अब यहाँ पर ये जो Acrosome प्रेजेंट है और यहाँ पर ये जो न्यूक्लियस प्रेजेंट है, इन दोनों के बीच में एक और चीज प्रेजेंट होती है जिसको बोलते हैं जी एक्टिन। जी एक्टिन एक ऐसे मॉलिक्यूल्स होते हैं जो कि एफ एक्टिन बना सकते हैं, जो कि साइटोस्केलेटन का पार्ट होते हैं। तो यहाँ पर क्या होगा, यहाँ पर नेक्स्ट कंडीशन अगर मैं देखूं, फिर से यहाँ पर इस तरीके से मैं एग बना देती हूँ, ये एग है, यहाँ पर इस तरीके से विटेलाइन मेम्ब्रेन प्रेजेंट है और फिलहाल यहाँ पे जो एग जेली है वो हम मान लेते हैं कि डाइजेस्ट हो चुकी है। तो अब नेक्स्ट कंडीशन में क्या होगा, नेक्स्ट कंडीशन में यहाँ पे जी एक्टिन का पॉलीमराइजेशन हो जाएगा। पॉलीमराइजेशन होके क्या बना लेगा, वो एफ एक्टिन बना लेगा, जो कि एक साइटोस्केलेटन होता है। ये इस तरीके से एफ एक्टिन बना लेता है। यहाँ पर ये हुआ किसकी वजह से, ये चीजें करवाई किसने, कैल्शियम ने करवाई, क्योंकि कैल्शियम ने एक्टिवेट कर दिया था एक प्रोटीन को जिसका नाम होता है R H O B protein. ये जो R H O B protein है ये, ये, ये जो पॉलीमराइजेशन है इसको करवाने में हेल्प करता है। ये कहाँ पे प्रेजेंट होता है, ये Acrosome में भी प्रेजेंट होता है और उसी के साथ साथ कहाँ प्रेजेंट होता है, मिडिल पीस में भी प्रेजेंट होता है। तो फाइनली यहाँ पे हुआ क्या, जी एक्टिन का पॉलीमराइजेशन हो गया। तो यहाँ पर अब स्थिति कैसी होगी, ध्यान से देखिए, इस तरीके से यहाँ पर, इस तरीके से। अब यहाँ पर हुआ क्या है, जो जी एक्टिन था वो न्यूक्लियस और Acrosome के बीच में प्रेजेंट था, उसने क्या कर लिया, उसने इस तरीके से पॉलीमराइजेशन कर लिया। देख सकते हैं आप यहाँ पर ये प्रेजेंट है। अब इसने यहाँ से पॉलीमराइजेशन कर ली तो ये Acrosome की मेम्ब्रेन को बाहर की तरफ पुश करेगा, जिसकी वजह से ये जो Acrosome की मेम्ब्रेन है ये कहाँ चली जाएगी, बाहर की तरफ देख चली जाएगी। आप अच्छे से इस डायग्राम में देख सकते हैं। तो यहाँ पर ये क्या बन चुका है, यहाँ पर ये बन चुका है एफ एक्टिन। अब यहाँ पर ये जो Acrosome की मेम्ब्रेन है, इस तरफ ये जो Acrosome की मेम्ब्रेन है इसके पास स्पेसिफिक मॉलिक्यूल्स प्रेजेंट होते हैं जिनका नाम होता है बाइंडिन। तो अब ये जो बाइंडिन है ये क्या करेंगे, ये अंदर से चले जाएंगे बाहर की तरफ। तो यहाँ पर क्या हो गया, जो ये बाइंडिन थे ये इस तरीके से आ चुके हैं बाहर की तरफ, यहाँ पर आ चुका है बाइंडिन, यहाँ पर प्रेजेंट है विटेलाइन मेम्ब्रेन। अब ये जो विटेलाइन मेम्ब्रेन है इस पे कोई ऐसा रिसेप्टर प्रेजेंट होगा जो इस बाइंडिन से इंटरैक्ट करेगा। ये जो बाइंडिन होते हैं ये भी पूरी तरीके से स्पीशीज स्पेसिफिक होता है, ये बात हमेशा हमें ध्यान रखनी है। तो यहाँ पर कौन होगा, विटेलाइन मेम्ब्रेन पे एक रिसेप्टर प्रेजेंट होगा जिसका नाम होता है ई बी आर। इस तरीके से यहाँ पर ये क्या होता है, एक जीपीसीआर होता है। तो जीपीसीआर मतलब सेवन टाइम से विटेलाइन मेम्ब्रेन को पास करेगा।
इस तरीके से सेवन टाइम पास करता है। जी पी सी आर है ये, जिसका स्पेसिफिक नाम है ई बी आर वन इसका नाम होता है, ठीक है। हम बोल सकते हैं बी आर मतलब बाइंडिंग रिसेप्टर है, एग का बाइंडिंग रिसेप्टर है। तो बाइंडिंग ने क्या कर लिया, ई बी आर से इंटरेक्शन कर लिया और ई बी आर को बना बता दिया कि हाँ भाई sperm आ चुका है, अब इन दोनों का क्या होगा, अब इनका फ्यूजन होगा, अब इनका फर्टिलाइजेशन होगा। ये जो चीज होती है ये भी पूरी की पूरी स्पीशीज स्पेसिफिक होती है। ये जो इंटरेक्शन होता है ये भी कैसा होता है, पूरी तरीके से स्पीशीज स्पेसिफिक होता है। यहाँ पर अगर हम देखें ई बी आर वन के बारे में तो ये कितने किलो डाल्टन का होता है, ये थ्री फिफ्टी किलो डाल्टन का होता है। और ये क्या है, ग्लाइकोप्रोटीन है। ग्लाइकोप्रोटीन मतलब क्या होता है कि कार्बोहाइड्रेट प्लस प्रोटीन से बना हुआ होता है। तो इस तरीके से यहाँ पर ये पूरी की पूरी कहानी चलती है और इस तरीके से एक्रोसोमल रिएक्शन होता है, स्पीशीज स्पेसिफिक इंटरेक्शन होता है एग और sperm का। फिर से अगर हम देखें तो कहानी की शुरुआत सबसे पहले कहाँ से होती है, सल्फेटेड पॉलीसेकेराइड प्रेजेंट होता है एग जेली के ऊपर, जो कि इंटरैक्ट करेगा रिसेप्टर के साथ, sperm के रिसेप्टर के साथ। तीन चीजें होगी, पीएलसी एक्टिवेट होगा जो I P three बनवाएगा, जो कि Acrosome से कैल्शियम को बाहर निकालेगा। सेकेंड चीज यहाँ पे ये होगी कि यहाँ पर कैल्शियम चैनल जो है वो एक्टिवेट होंगे, जो कि बाहर से कैल्शियम को अंदर भेजेंगे। और तीसरी चीज यहाँ पर ये होगी सोडियम पोटेशियम एंटीपोर्टर को एक्टिवेट किया जाएगा। फिर यहाँ पर कैल्शियम के अंदर आने की वजह से यहाँ पर क्या हो जाएगा, कैल्शियम के अंदर आने की वजह से Acrosome की जो मेम्ब्रेन है वो प्लाज्मा मेम्ब्रेन से फ्यूज हो जाएगी, जिसकी वजह से Acrosome का सारा कंटेंट रिलीज हो जाएगा। फिर यहाँ पर जो जी एक्टिन है वो एफ एक्टिन बना लेगा, जिसकी वजह से जो Acrosome की मेम्ब्रेन है वो बाहर की तरफ पुश हो जाएगी, जिसकी वजह से यहाँ पर क्या होगा, बाइंडिंग जो है वो बाहर की तरफ आ गया, वो ई बी आर से इंटरेक्ट करेगा। तो यहाँ पर मैं अगर फ्लो चार्ट में लिखे हम तो क्या हुआ है, सबसे पहले यहाँ पर फ्यूकोज सल्फेट था, फ्यूकोज सल्फेट ने जो sperm के रिसेप्टर है उसको एक्टिवेट किया। Sperm के रिसेप्टर ने यहाँ पे तीन चीजें की, इसने पीएलसी को एक्टिवेट किया जिसकी वजह से I P three बना, जिसकी वजह से कैल्शियम जो है उसकी कॉन्सेंट्रेशन साइटोप्लाज्म में इंक्रीज हुई। सेकेंड थिंग, इसने सोडियम प्रोटॉन पंप को एक्टिवेट किया। एंड थर्ड चीज की इसने कैल्शियम के चैनल को एक्टिवेट किया जो कि सेल मेम्ब्रेन पे प्रेजेंट है या sperm की मेम्ब्रेन पे प्रेजेंट है, जिसकी वजह से कैल्शियम ने इंक्रीज हुआ। अब इन दोनों कैल्शियम के कंटेंट के इंक्रीज होने की वजह से क्या हुआ, इन दोनों के कंटेंट के इंक्रीज होने की वजह से हुआ है कि एक्रोसोमल रिएक्शन हो गया, या फिर हम बोल सकते हैं Acrosome जो है उसका कंटेंट रिलीज हो जाएगा, उसका कंटेंट क्या हो जाएगा, रिलीज हो जाएगा। ये क्या करेगा, ये डाइजेस्ट करेगा एग जेली को। उसी के साथ साथ यहाँ पर इन दोनों ने मिलके एक और चीज किया, इन दोनों ने जी एक्टिन से एफ एक्टिन बनवाने में मदद की। एफ एक्टिन की वजह से यहाँ पर क्या होगा, जो बाइंडिंग है वो कहाँ हो जाएगा, बाइंडिंग जो है वो एक्सपोज हो जाएगा। बाइंडिंग एक बार एक्सपोज हो गया तो ये किसके साथ इंटरैक्ट करेगा, ये इंटरैक्ट करेगा एग की विटलाइन मेम्ब्रेन के साथ, जिसकी वजह से यहाँ पर क्या हो जाएगा, sperm और एग का फ्यूजन हो पाएगा। तो इस तरीके से यहाँ पर ये पूरी कहानी चलती है, इस तरीके से एक्रोसोमल रिएक्शन और इनका इंटरेक्शन होता है।
I hope guys this lecture was really helpful for you. Thank you so much for watching this video. Don't forget to subscribe my channel and share this video with all your friends. Thank you so much guys. Bye bye. Take care.